Welcome back to civil Gyan और आप सभी का सिविलGyan में स्वागत करता हूं। I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे और बेहतर तरीके से, प्रॉपर तरीके से अपनी प्रिपरेशन को कर रहे होंगे। अगर आपकी प्रिपरेशन अच्छी चल रही है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर थम्स अप कर दीजिएगा कि हाँ सर, मैं अपनी प्रिपरेशन को बहुत अच्छे तरीके से कर रहा हूँ। और आपकी प्रिपरेशन के चार चांद लगाने के लिए मैं आपके साथ एक काम कर रहा हूँ कि आपको मैं हर एक सब्जेक्ट से रूबरू करा रहा हूँ कि 2023 में उनकी क्या इंपॉर्टेंस थी और उनसे कौन-कौन से क्वेश्चन आए थे, क्या वो टॉपिक आपके नोट्स में हैं या नहीं हैं। अगर हैं तो आपकी कमी है कि आप उनको रिवाइज करके नहीं गए थे, अगर नहीं है उसको ऐड ऑन करिए, ठीक है, यही आपको काम करना है। तो इसकी इस वीडियो, ये जो वीडियो आपकी है, इसका BMC concrete का ये पार्ट टू वाली वीडियो है। तो जो भाई पहली बार इसी वीडियो पर डायरेक्ट आए हैं, अगर उन्होंने ये पहली वीडियो जो मैंने कल आपको डाली थी यूट्यूब पे BMC concrete, क्योंकि तकरीबन BMC concrete से अगर देखा जाए तो 30 से 40 नंबर का क्वेश्चन आया था, ठीक है, पूरी शिफ्ट में देखा जाए तो। तो मतलब है कि BMC concrete का वेटेज ज़्यादा था। तो आप, आप सभी को पता है BMC concrete से आता है, काफ़ी क्वेश्चन आते हैं। तो ज़्यादा क्वेश्चन होने की वजह से मैंने एक वीडियो में इसको नहीं बनाई थी, पिछली वीडियो ही हमारी थर्टी मिनट्स की और बहरहाल हो चुकी थी। तो जो उन भाइयों ने नहीं देखी है, सबसे पहले मैं सजेशन करूँगा, सबसे पहले आपको इस वीडियो को देखना है। कहाँ मिलेगी ये वीडियो आपको? ये वीडियो जैसे ही आप वीडियोज़ में जाओगे, प्लेलिस्ट एक ऑप्शन होता है, प्लेलिस्ट में जाओगे, वहाँ प्लेलिस्ट पे क्लिक करोगे तो पहली ही प्लेलिस्ट में हमारी SSC JE 2023 के all PYQ subject wise के नाम से है, उसमें क्लिक करो। उसके अंदर आपको तीन वीडियो और मिलेंगी, उस जिसके अंदर पहली वीडियो में हमने आरसीसी के जितने सवाल आए थे 2023 के अंदर का चारों शिफ्ट में नौ दस ग्यारह अक्टूबर को मैंने वहाँ उसको बताया है। ये मैं उन बातें उन लो-, उन लोगों के लिए बता रहा हूँ जो पहली बार इस वीडियो को हमारी देख रहे हैं, ताकि उनको मालूम पड़े कि हम आज से नहीं कर रहे हैं, हमने इतने सब्जेक्ट को कर भी लिया है। और स्टील स्ट्रक्चर को, जो स्टील स्ट्रक्चर के क्वेश्चन आए थे, कौन कौन से टॉपिक से आए थे, कौन कौन सब्जेक्ट से आए थे, सब्जेक्ट के कौन से सब टॉपिक से आए थे, उसको हमने वहाँ पे डिस्कस किया है। फिर स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल के कितने क्वेश्चन आए थे, कितना इंपॉर्टेंट है, शियर फोर्स से कौन क्वेश्चन आया था, डिफ्लेक्शन से क्वेश्चन कौन आया था, बेंडिंग स्ट्रेस से कौन क्वेश्चन आया था, मैंने सारी बातों को वहाँ पे डिस्कस किया है। उसके बाद ये चौथी वीडियो, उसके बाद ये आज की जो वीडियो है आपकी फाइव नंबर की वीडियो है, जिसके अंतर्गत हम लोग BMC PART 2 कर रहे हैं, क्योंकि कुछ क्वेश्चन हमारे पास बचे थे। तो चलो बढ़ते हैं, और आज हमको देखना भी पड़ेगा कि कौन से क्वेश्चन कल हुए थे, कौन से नहीं हुए थे, क्योंकि ये स्लाइड सब उसी में मिक्स है। तो इसमें हम लोग, इसमें हमको थोड़ा काम ये करना पड़ेगा, क्योंकि मिक्स होने की वजह से हम इसमें ये काम नहीं कर पाए कि कौन सा क्वेश्चन हमको नहीं कराए थे। तो पहला क्वेश्चन ये था आपका इंडोजीनियस ट्री वाला, ये शायद क्वेश्चन आपका हो गया था, बैम्बू आपका होता है, तो ये सारे क्वेश्चन आपके हो गए थे, इंडो मैंने इसको डिस्कस किया था। तो जो भाई ने नहीं देखा है ज़रूर जा करके पहली वीडियो देख लीजिए, ताकि उनको लगेगा, ठीक है। ये क्वेश्चन इफ्लोरेसेंस वाला क्वेश्चन था, ये भी आपका हो गया था। फिर जिसमें हम लोग डिस्कस भी किया था स्लाइट मॉडरेट कब होता है। ये आपके टिम्बर का, अ, मॉडुलस इलास्टिसिटी बेंडिंग के ग्रुप ए ग्रुप के बारे में ये था, ये भी आपका हो गया था, मैंने उसको आपके साथ डिस्कस किया था।
ये भी मैंने बता दिया था, ये भी सारी चीज़ मैंने डिस्कस कर दी थी आपके साथ में। और प्रॉपर कॉम्पैक्शन फ्रेशली कंक्रीट ये भी आपका हो गया था। तो मुझे ढूंढना पड़ेगा क्योंकि बीच बीच में कुछ क्वेश्चन आपके हैं। Standard consistency test of cement, ये सात क्वेश्चन हुआ था। स्टैंडर्ड कंसिस्टेंसी हम लोग किससे निकालते हैं, आपका बिकाट ऑफ टेस्ट से आप निकालते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका हो गया था, हम डिस्कस भी किए थे इस क्वेश्चन को, ठीक है। ये भी आपका क्वेश्चन हो गया था, विनियर्स का क्वेश्चन था, ये आपका हो गया था। ये भी इनेमल पेंट का क्वेश्चन आपका हो गया था, ठीक है। और ये क्वेश्चन शायद नहीं हुआ था। During the particle board construction, तो पार्टिकल बोर्ड अगर हम लोग बना रहे हैं तो pressing in the parallel plate process, what is the orientation of wood particle with respect to plane of the board. इसमें है क्या मेरे भाई कि यहाँ पे जो है ड्यूरिंग द पार्टिकल बोर्ड, यहाँ पे आपके वो जो आपका आ, क्या कहते हैं कि जो आपका बोर्ड होता है, प्लाईवुड जो आपकी होती है, उसके बारे में बात नहीं होता। यहाँ पे बात हो रही है पार्टिकल बोर्ड के कंस्ट्रक्शन के बारे में, जो हम लोग प्रेसिंग करते हैं पैरेलल प्लेट प्रोसेस को। What is the orientation of wood particles with respect to the plane of the board. तो with respect to plane of the board के रिस्पेक्ट में जो ओरिएंटेशन होता है बोर्ड पार्टिकल का, वो आपका जीरो डिग्री होता है। ये क्वेश्चन वो वाला नहीं है जिसमें हम लोग प्लाईवुड में देखते हैं कि प्लाईवुड में हम लोग परपेंडिकुलर इधर रखते हैं, वो बात नहीं है। यहाँ पे पार्टिकल बोर्ड की बात हो रही है। तो इसका क्वेश्चन ए होगा। इस क्वेश्चन को काफ़ी लोगों ने गलत किया था क्योंकि क्वेश्चन हम लोग एग्जाम हॉल में हड़बड़ा जाते हैं और बस हमको ये पता होता है कि पार्टिकल बोर्ड या बोर्ड से क्वेश्चन आया टिम्बर के अंतर्गत तो नब्बे डिग्री होगा। काफ़ी लोगों ने इसका नब्बे डिग्री आंसर लगाया था। आ, तो I think मैंने भी एक किया था, तो गलत क्वेश्चन हुआ था मेरा, और ये जीरो डिग्री होगा। आप पढ़ लेते हैं कैसे क्या इसमें बातें होती हैं पार्टिकल बोर्ड के बारे में और चिप बोर्ड के बारे में। These board are made of particles are wood embedded in synthetic resins which are then pressed under heat. They are made by extrusion pressing or by pressing between parallel plate. In the extrusion, uh, pressing process, the particle are oriented in the direction perpendicular to the plane of the board, whereas in the other case, in the extrusion pressing process, मतलब extrusion बाहर से अगर हम लोग प्रेसिंग प्रोसेस करते हैं, the particles are oriented in the direction, जो पार्टिकल हमारे होते हैं वो उसी डायरेक्शन के ओरिएंटेड होते हैं perpendicular to the plane of the board के। Whereas in the other case pressing between parallel plate के बीच में अगर प्रेसिंग कर रहे हैं तो the particle are oriented parallel to the plane of the board. Particle board is heavier than solid wood. Further, it provide broad and stable panel of reasonable strength. They can be sawn just like regular wood. Particle board are preferred for furniture work than for construction work. ठीक है, तो ये आपके उससे परे है जो हम लोग पढ़ते हैं प्लाईवुड के बारे में, वो चीज़ नहीं है, पार्टिकल बोर्ड होता है। तो यहाँ पे आपका जीरो डिग्री होता है। ऑप्शन नंबर पहला आपका जो है इसका आपका राइट आंसर रहने वाला है। <coughs> ये क्वेश्चन था which the following is not a field of application of sulphate resisting cement. तो मेरे भाई सल्फेट रेजिस्टिंग सीमेंट आप कहाँ यूज करते हो? तो सल्फेट रेजिस्टिंग सीमेंट को हम लोग वहाँ यूज करते हैं जहाँ पे सल्फेट का अटैक होने का चांस हो। तो फाउंडेशन एंड बेसमेंट में अगर आपकी फाउंडेशन एंड बेसमेंट ऐसी जगह पे है क्योंकि वहाँ पे सॉइल के अंदर है तो वहाँ पे चांसेस हो सकते हैं, तो ऐसे केस में हम तो यूज करेंगे करेंगे सल्फेट रेजिस्टिंग सीमेंट को। सीवेज ट्रीटमेंट वर्क, अब सीवेज ट्रीटमेंट में भी सल्फेट रेजिस्टेंस हो सकता है, सल्फेट आ सकता है तो वहाँ भी यूज करेंगे। मैराइन स्ट्रक्चर में करते हैं, पर डैम वाली सिचुएशन में हमको सल्फेट रेजिस्टिंग सीमेंट का यूज नहीं किया जाता है, क्योंकि यहाँ डैम पे क्या होता है, जब भी हम लोग डैम वगैरह बनाते हैं तो यहाँ पे कंक्रीटिंग इतनी हाई होती है, हाई हीट ऑफ हार्डेशन आपको देखने को मिलता है। यहाँ पे हम लोग लो हीट सीमेंट का यूज करते हैं, ठीक है। मैराइन स्ट्रक्चर में भी आपका हो सकता है। तो सल्फेट रेजिस्टिंग सीमेंट, एक बात और ध्यान रखना, सल्फेट क्वेश्चन पूछता है कभी-कभी सीमेंट के ही क्वेश्चन से कि सल्फेट रेजिस्टिंग हमें सीमेंट बनाना है तो कौन सा कॉन्स्टिट्यूएंट बॉक कंपाउंड का हायर मात्रा में रहेगा, C two S, C three S, C three A कि फिर आपका सी फोर ए एफ रहेगा। तो भैया सी टू एस जो होता है हाई सल्फेट रेजिस्टेंस होता है, सी टू एस की मात्रा को ज़्यादा रखा जाता है सल्फेट रेजिस्टिंग सीमेंट में, क्योंकि सी थ्री ए जो होता है वो आपका एट्रेंजाइट कंपाउंड बनाता है, जिससे वजह से ज़्यादा वॉल्यूम चेंज होते हैं और क्रैक डेवलप होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो सी थ्री ए का हम लोग घटा देते हैं और सी टू एस को हम लोग बढ़ा देते हैं। तो याद रखना इन बातों को भी। ये सारी बातें यहाँ पे लिख रखी हैं, आप इनको पढ़ लीजिएगा तो समझ में आ जाएगा। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो क्या ये बातें कह रही हैं, ठीक है। <clears throat> अगला क्वेश्चन है, ये सीमेंट का क्वेश्चन है, सीमेंट से ही संबंधित क्वेश्चन है आपका, सीमेंट के फील्ड टेस्ट से है, ठीक है। When you insert your hand in a bag of cement, कोई आपका सीमेंट का बैग है, उस सीमेंट के बैग के अंदर, सीमेंट के हीप के अंदर, ढेर के अंदर अगर आप अपने हैंड को प्रेस करते हो, अगर अपने हैंड को इसके अंदर डालते हो तो क्या होगा, ठीक है, क्या होगा? होगा क्या कि आपको हॉट फीलिंग आएगी? नहीं मेरे भाई, आपको हॉट फीलिंग नहीं, आपको यहाँ पे को-, अगर सीमेंट अच्छी क्वालिटी का होगा तो यहाँ पे कोल्ड का फीलिंग आएगा, मतलब हल्का ठंडा अनुभव होगा। इन एडल्ट्रेशन टेस्ट, मतलब ये जो क्वेश्चन आया है ना स्टेटमेंट स्टेटमेंट टू, ये सीमेंट का फिजिकल टेस्ट से आया है। फिजिकल टेस्ट की दोनों बातें, जो सीमेंट को हम लोग फिजिकल टेस्ट करते हैं, केमिकल टेस्ट करते हैं, फिर उसका कंप्रेसिव स्ट्रेंथ, ये सब चीज़ें टेस्ट होते हैं, फिर फिजिकल टेस्ट होता है कि आप कैसे, अगर आप फील्ड में हो तो कैसे ऐसे बिना कोई टेस्ट किए कैसे आप कंफर्म कर सकते हो कि हमारी सीमेंट अच्छी है या ख़राब है। तो उसी में एक टेस्ट ये भी आता है कि अगर आप सीमेंट को अपने हाथों में लो, उनको दोनों हाथों के बीच में रबड़ करो, मतलब ऐसे रगड़ो, तो आपको एक स्मूथ फीलिंग आनी चाहिए, उसके अंदर कोई ग्रिटी फीलिंग नहीं आनी चाहिए। तो ये स्टेटमेंट भी हूबहू उठा के यहाँ पे दे दिया है कि स्मूथ फीलिंग होनी चाहिए, not a gritty feeling. तो ये आपका है कि इन एडल्ट्रेशन टेस्ट, अगर कोई हम लोग सीमेंट का जो कोई उसके अंदर मिलावा है या नहीं है, तो take a pinch of cement, एक चुटकी और हम लोग सीमेंट लेते हैं, फील करते हैं बिटवीन द फिंगर के बीच में, it should give feeling, smooth feeling आनी चाहिए। तो ये बात तो भाई सही है कि अगर हम लोग सीमेंट को लें ढेर से, लेने के बाद उसको फीलिंग, मतलब कि अपनी फीलिंग अपने फिंगर के बीच में उसको हम लोग क्या करें, उसको ऐसे स्मूथ फीलिंग, मतलब उसको रबड़ कर, रब करें, रब करेंगे ना तो हमको स्मूथ होना चाहिए, उसके अंदर कोई ग्रिटी पार्टिकल नहीं होना चाहिए, तो हम समझेंगे कि हमारी सीमेंट अच्छी क्वालिटी की है, अदरवाइज उसमें मिलावा कुछ ना कुछ किया गया है। Even insert your hand in, तो ये बात गलत हो जाती है, पहला स्टेटमेंट तो आपका गलत हो जाता है, सेकंड स्टेटमेंट आपका सही हो जाता है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, statement one is false and statement second is true. तो ऑप्शन नंबर थर्ड आपका हो जाएगा यहाँ पे राइट आंसर। ये क्वेश्चन हमने कल क्लास में डिस्कस नहीं किया था, तो मैंने ये क्वेश्चन बता दिया। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में 2023 के PYQ में आया था। अगला क्वेश्चन है सुपर प्लास्टिसाइजर का क्वेश्चन है। तो सुपर प्लास्टिसाइजर भाई बहुत क्वेश्चन आता है, और अभी सुपर प्लास्टिसाइजर आप प्रीवियस ईयर उठा के देखोगे ना तो कई बार सुपर प्लास्टिसाइजर आ चुका है। तो ये नया नहीं आया 2023 में, 2022 में भी क्वेश्चन आया था, 2021 में भी आया है। तो कुछ टॉपिक्स होते हैं, कुछ कंसेप्ट होते हैं, वो रिपीट होते हैं। अब पैटर्न ये नहीं है कि हूबहू क्वेश्चन रिपीट हो, पैटर्न ये है कि जो टॉपिक से क्वेश्चन बन रहे हैं वही टॉपिक रिपीट होते हैं, ये चीज़ें हो सकती हैं। पर आप कहो कि वही हूबहू क्वेश्चन, तो हूबहू क्वेश्चन नहीं आएगा, उसी से इर्द गिर्द क्वेश्चन आ रहा है। Super plasticizer are also called high range water reducer, accelerator, low range water reducer, retardant. तो भैया ये होता है high range water reducer. Super plasticizer ये क्या होते हैं, ये आपके एडमिक्सर होते हैं। और एडमिक्सर का यूज हम लोग इसलिए करते हैं कि देखो भाई, अगर हमारा वाटर सीमेंट रिड्यूस होगा, वाटर सीमेंट रिड्यूस होगा मतलब वाटर कंटेंट भी कम हो रहा है, सीमेंट कंटेंट भी मान लो कम हो रहा है, तो वाटर सीमेंट अगर हमारा रिड्यूस होगा तो हमारी स्ट्रेंथ जो होती है वो बढ़ जाती है, ठीक है। और जो हमको चाहिए, हमको चाहिए क्या कि हमारी कंक्रीट कैसी हो, वर्क एबिलिटी हो, मतलब कार्य करने में उसका आसानी हो। तो सुपर प्लास्टिसाइजर वो काम वो करता है, वर्केबिलिटी को तो बनाए रखता है, वर्केबिलिटी अपनी जो आपको जितनी है उसको बनाए रखता है, पर जो हमारा वाटर सीमेंट का उसको कम कर देता है, जो रिमूव the air bubble होते हैं, एयर बबल को कम कर देता है, जो डिस्पर्स पार्टिकल को डिस्पर्स कर देता है, तो ये सारे काम करता है। पर एक साथ ये भी ध्यान रखता है कि हमको अपनी वर्केबिलिटी के साथ खिड़ा छेड़खानी नहीं करनी है। तो सुपर प्लास्टिसाइजर क्या करता है, वर्केबिलिटी को तो मेंटेन बनाए रखता है, पर वाटर कंटेंट को कम कर देता है। इससे क्या होगा, हमारी स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी और कहीं ना कहीं हमको इकोनॉमिकल भी बना देता है, क्योंकि सीमेंट कंटेंट कम होगा मेरे भाई, अगर कोई आपका स्ट्रक्चर बना रहे हो, सीमेंट कंटेंट कम हो रहा है तो कहीं ना कहीं आपके ऊपर इकोनॉमिकल इफेक्ट भी पड़ेगा, आपके ऊपर जो लोड आ रहा है। तो ये सुपर प्लास्टिसाइजर काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है और ये बहुत इसके उद्देश्य होते हैं, मतलब बहुत से जो मैंने बताया सारी चीज़ें, इसके पर्पज़ ये सब होते हैं। तो ये हाई रेंज वाटर रिड्यूस करता है, मतलब बहुत ज़्यादा वाटर को रिड्यूस कर देता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर एक यहाँ पे हो जाएगा आपका राइट आंसर। सल्फोनेटेड मेलामाइन करके होता है, फार्मल्डिहाइड करके होता है, ये सब इसके एग्जाम्पल हैं। रेजिन, ये सब सारे आपके सुपर प्लास्टिसाइजर के अंतर्गत आते हैं।
ये क्वेश्चन भी नहीं हुआ था शायद कल की क्लास में। Select the correct statement for the given statement. अब क्वेश्चन है आपका स्टेटमेंट बम्बू, जो आपका बम्बू होता है, bamboo can be utilise as a building material for scaffolding, bridges, houses and building. जो बम्बू होता है, आपने देखा होगा बम्बू बहुत से बिल्डिंग मटेरियल जो आपके होते हैं स्कैफोल्डिंग में, ब्रिजेस में, तो ये बात आपकी सही यूटिलाइज किया जाता है। Bamboo like wood is a natural composite material with low strength to weight ratio and can not be useful for structure. मेरे भाई ये स्टेटमेंट तो सही है, पर ये स्टेटमेंट कह रहा है कि <coughs> low strength to weight ratio है, पर इसको हम लोग स्ट्रक्चर में यूज नहीं करते हैं। तो करते हैं, बैम्बू को हम लोग अपने स्ट्रक्चर में यूज करते हैं। अभी उसकी सारी बातें आप यहाँ पढ़ लीजिए। बैम्बू के बारे में एडवांटेज कितना कितना इसकी चीज़ें होती हैं। तो यहाँ पे एडवांटेज ऑफ बैम्बू के बारे में बात करते हैं। तो बैम्बू जो आपका होता है can be utilise as building material for scaffolding, bridges, houses and building. तो स्टेटमेंट आपका सही एक हो जाता है। टेंसाइल स्ट्रेंथ की बात करें कि टेंसाइल स्ट्रेंथ जो आपकी होती है बैम्बू की has higher tensile strength than steel because it fibre run axially. मतलब इसकी जो टेंसाइल स्ट्रेंथ होती है बैम्बू की वो हायर होती है स्टील से भी, अब समझ सकते हैं आप, क्योंकि इसके फाइबर जो होते हैं ना बैम्बू के एक्सिली रन करते हैं। फायर रेजिस्टेंस की बात करते हैं, capability of bamboo to resist fire very high and it can withstand temperature up to 4000 centigrade. This is due to the presence of high value of silicate acid and water. Bamboo के अंदर क्या होता है ना, सिलिकेट एसिड प्रेजेंट होता है, जिसकी वजह से उसकी हाई टेम्परेचर रेंज होती है जो रेजिस्ट कर पाता है। बात करते हैं इलास्टिसिटी की, तो bamboo is widely preferred in the earthquake prone region due to elastic feature. जैसे आपका जो अर्थक्वेक रीजन वाला एरिया होता है, जहाँ पे अर्थक्वेक आने के चांसेस ज़्यादा हैं, उस वाले एरिया हम लोग बैम्बू को यूज कर सकते हैं। Weight of bamboo, weight of bamboo आपका जो होगा, bamboo can due to their low weight are easily displace are install, making it very easier for, for transfer, for transportation and construction. Unlike other building material like cement, asbestos, bamboo poses to no danger to the health. They are cost effective and easy to use. Bamboo like wood, natural composite material with a low strength to weight ratio also used for structure. They are especially in great demand earthquake prone area में इसका ज़्यादा डिमांड है। तो आप बैम्बू के भी आप आपके यहाँ पे आपके आप जिस रीजन में रहते हो, आप जहाँ पे रहते हो, आपको उसका अंदाज़ा नहीं है, पर बैम्बू जहाँ पे अर्थक्वेक वाला रीजन है वहाँ पे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो स्टेटमेंट वन तो आपका राइट है, पर स्टेटमेंट टू कह रहा है कि इसको यूज नहीं किया जाता स्ट्रक्चर के अंदर, ये बात गलत है। तो स्टेटमेंट वन आपका ट्रू है, स्टेटमेंट सेकंड आपका फॉल्स है, तो थर्ड आपका हो जाएगा यहाँ पे राइट आंसर।
अब बात करते हैं आगे, डिसएडवांटेज क्या है बैम्बू की। हाँ, कुछ डिसएडवांटेज भी है, कोई ज़रूरी नहीं है अगर आप अच्छे हैं तो आप किसी न किसी के लिए बुरे भी होंगे। तो वैसे आप कोई चीज़ अच्छा है तो उसका कुछ ना कुछ डिसएडवांटेज भी होगा। आप इसको पढ़ सकते हैं, आप समझ लेना क्या इसका डिसएडवांटेज है। While constructing a slope timber, अगर कोई स्लोप टिम्बर बना रहे हो, रूफ ट्रेसेस कर रहे हो, तो following necessary to protect the timber. कैसे आप प्रोटेक्ट करोगे टिम्बर को? तो two coat of paint over primer, मतलब कि प्राइमर के ऊपर आपको प्राइमर देना पड़ेगा, उस प्राइमर के ऊपर आपको दो कोट पेंट भी करना पड़ेगा, तब जाकर के वो आपका, अ, स्लोप टिम्बर आपका क्या हो पाएगा, नेसेसरी प्रोटेक्ट हो पाएगा। आगे बढ़ते हैं, bamboo is a commonly use. अब देखो बैम्बू से आपका दो क्वेश्चन आया था, बैम्बू से ही दो क्वेश्चन आए थे, ग्यारह की शिफ्ट में, ग्यारह अक्टूबर को शायद पेपर था कि दस की लास्ट शिफ्ट पेपर था, उसमें बैम्बू के दो क्वेश्चन आए थे। Bamboo is a commonly use in the construction of scaffolding, bridges and structure due to it strong fibre content, elasticity, tensile strength. तो मेरे भाई जो बैम्बू आपका यूज होता है वो आपका स्ट्रॉन्ग फाइबर कंटेंट होता है, इलास्टिसिटी होता है, टेंसाइल स्ट्रेंथ भी होता है। आपका यहाँ पे तीनों आपका सही हो जाएगा, all of the above right answer होगा। ठीक, यहाँ पे department of D O E method, तो ये आपका जो होता है डिपार्टमेंट ऑफ इन्वायरमेंट, ठीक है, is basically use for with the following purpose. तो ये आपका कंक्रीट मिक्स डिजाइन के लिए यूज होता है, रोड मिक्स डिजाइन के लिए यूज होता है, mix design with pulverise fuel के लिए भी होता है, mix design with G G B F S के लिए भी आपका यूज होता है। तो एक दो तीन चार, कौन सा एक दो तीन चार आपका हो जाएगा, ऑप्शन नंबर टू आपका हो जाएगा राइट आंसर यहाँ पे। अगला क्वेश्चन है आपका, which are the following type of cement gives one day strength that is equal to three days strength OPC with same water content. Same water content पर कौन सी ऐसी सीमेंट है इनमें से जो एक दिन में स्ट्रेंथ देगी, वही स्ट्रेंथ ओपीसी तीन दिन में देगी? तो कौन सी होती है? रैपिड हार्डनिंग पोर्टलैंड सीमेंट भाई, ठीक है, ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पे हो जाएगा राइट आंसर। ठीक है, ये क्वेश्चन शायद कल हो चुका था, ये जो मैंने अभी डिस्कस किया, पर कोई नहीं। Due to the presence of dash of the cement derive the character grey colour. तो ग्रे कलर कौन सा देता है? आयरन ऑक्साइड आपका जो होता है ग्रे कलर देता है। इसकी मात्रा कितनी होती है? Point five to six percent होती है आपके सीमेंट के अंदर। आगे बढ़ते हैं, ये सारा चीज़ यहाँ पे आपको दे रखा है, ठीक है। आयरन ऑक्साइड आपका जो होता है, आपको देखोगे जो I S standard code में वैल्यू दे रखी है वहाँ पे दे रखा है point five to six percent. ये टेक्स्ट बुक के ऊपर भी कई जगह आप देखोगे ना डिफरेंट जगह वेरी करता है, तो पर जो रियल टेबल में है आपका ये सही है, ये भी सही है, ये भी सही है। जिप्सम आपका आयरन ऑक्साइड हो गया पॉइंट वन थ्री थ्री से सही है, पर point five to six percent है। आप सिविल की गोली बुक में देखो डिफरेंट जगह I S code में भी एज में ये भी आपको दे रखा है। फाइनेंस ऑफ सीमेंट वाला क्वेश्चन कल हो चुका था, ठीक, ये क्वेश्चन भी आपका हो चुका था कल, ये क्वेश्चन नहीं हुआ था भाई। ये साहब ये टेबल अगर आपको एक नंबर चाहिए तो बस इस टेबल को चार जून तक, पाँच जून तक घूरते रहो, इससे आपको एक नंबर दो नंबर मिल जाएगा। ये भाई हर बार आता है, आप उठा के देखोगे 2023 में, 2022 में, 2021 में, पर इस पर कोई गौर नहीं करता। ये क्वेश्चन एक नंबर हर बार देता है और पूछता क्या है, पूछेगा बता देगा ग्रेडिंग जोन वन टू थ्री फोर, ठीक, साइज दे देगा दस एम एम पे, कितना परसेंटेज पासिंग हो रहा है। भाई देखो अगर दस एम के लिए पूछे, फोर पॉइंट सेवन फाइव के लिए पूछे, कोई इतना रटना ही नहीं है, सबके लिए सौ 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 कर दो, जहाँ zone one zone two zone three दस एम के लिए, four point seven M five M के लिए नब्बे से सौ, नब्बे से सौ, नब्बे सौ, पंचानबे से सौ, नब्बे नब्बे सौ के बीच में आएगा। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं याद करने में। दिक्कत कहाँ आती है, यहाँ पे एक चीज़ और ध्यान रखना, पूछता है क्वेश्चन 600 माइक्रोन के लिए या फिर पूछता है two point three six micron के लिए या फिर one point one eight micron M M के लिए। अगर इन दोनों के लिए पूछेगा तो सब बच्चा कर लेगा, ध्यान से टेबल को देखो, कोई दिक्कत नहीं है। पूछा है 600 माइक्रोन के लिए, वो भी कहाँ ग्रेड जोन फोर में, 80 से 100 के बीच में, 80 से 100 के बीच में। तो अगर वो चाहे four point two point three six पूछे, चाहे वन पॉइंट वन एट पूछे, अगर 600 माइक्रोन तक पूछेगा तो लास्ट में नब्बे से सौ, नब्बे से सौ के बीच में वैल्यू आएगी। तो यहाँ पे नब्बे से सौ के बीच में वैल्यू कौन सी है, ये वैल्यू लाई कर रही है। और पूछा क्या है जो 600 माइक्रोन के लिए। तो मतलब ऐसे ही करोगे ना तो एक नंबर आराम से पा जाओगे। ये क्वेश्चन हर बार आता है। ये क्वेश्चन भी आपका हो चुका था कल, ठीक है। ये एग्रीगेट क्रशिंग वैल्यू का क्वेश्चन था, मैंने इसको भी कल डिस्कस किया था। ये सैंडस्टोन आपका क्वेश्चन था, सैंडस्टोन क्वेश्चन था, ये भी हो चुका था। ये पासिंग वाला क्वेश्चन था, ट्वेल्व पॉइंट फाइव में से पास करना चाहिए, दस में पर रुकना चाहिए, ये भी हो चुका था, ठीक है। ग्रेडिंग जोन वाला, जोन सेकंड, ये भी सही था, ये भी सही था। ग्रेड थ्री, तीन चार जोन होते हैं, ये भी मैंने कल की क्लास में भाई कल वाली क्लास जरूर एक बार देख लीजिएगा, जिन्होंने नहीं देखी है जरूर एक बार कल की वाली क्लास जरूर देख लीजिएगा। यहाँ पर दो तरीके से सीमेंट बनाता है, बेड प्रोसेस, डाई प्रोसेस, ये भी मैंने कल बताया था, ये भी हो गया था। बेस के बारे में मैंने चर्चा की थी, बाइंडर के बारे में यहाँ पे चर्चा की थी, पेंट वाला क्वेश्चन था, यूनिफॉर्म अपीयरेंस, ये सारा क्वेश्चन, ये सारा क्वेश्चन आपका कल वाली क्लास में हो चुका है, ठीक है। बाकी हाँ, तो कुछ इतने ही क्वेश्चन थे, ये सारे क्वेश्चन मैंने डिस्कस किए हैं, आप लोग जा करके जरूर देखिएगा, आपको मिल जाएगा सारे क्वेश्चन, ठीक है। शायद ये क्वेश्चन था एक हॉरिजॉन्टल प्लेटफॉर्म लैंडिंग वाला डिस्कस किया था, ये भी क्वेश्चन आपका हो गया था। तो, तो यहाँ पे आप देखेंगे धीरे धीरे मैंने करके यहाँ पे मैंने सबसे पहले आपके आरसीसी सब्जेक्ट को कंप्लीट किया, आरसीसी के बाद मैंने स्टील वाले सारे सब्जेक्ट को लगाया, फिर उसके बाद हमने सोम वाले क्वेश्चन को किया, उसके बाद हमने जो है BMC part one part two करके जितने भी 2023 के PYQ थे मैंने डिस्कस कर लिए। अब नेक्स्ट सब्जेक्ट आपका आएगा, आप उसको ज़रूर देखिएगा। बाकी I hope आप सभी लोग बेहतर तरीके से अपनी तैयारी कर रहे होंगे, काफ़ी आपको इस सीरीज़ से हेल्पफुल हो रहा होगा। तो ज़रूर एक इमोजी के साथ कमेंट करिएगा कमेंट बॉक्स में। Thank you, जय हिंद, जय भारत।